कॉर्मा बिनाने के लिए रेसीपी के साथ साथ कुछ टिप्स और ट्रिक्स का भी ख्याल रखा जाता है जो मैं आपको बिताओंगी अस्सलाम अलेकों, लाफ टु कुक, यू केन डु इट चलेंजी कैसे आप सब लोग अपनी रेसीपी स्टार्ट करते हैं हम देर किलो चिकन चाहिए, दो बड़े प्यास स्लाइस किये हुए, अधरक लेसन का पेस्ट वान अनाफ टेबल स्पून, दो बड़े टमाटर कटे हुए, सिक्स टेबल स्पून घी चाहिए आपको इसके लिए और साबत गरम मसाला और पिसाओवा गरम मसाला, ठीक है सबसे पहले हम घी गरम करेंगे, कड़ाई में, पैन में, हंडिया में, और तेज आँच पे हम चिकन को फ्राइ करेंगे, ठीक है ये बहुत important step है, ये जरूर करना है आपने इससे क्या होगा कि चिकन के juices seal हो जाएंगे, राइट क्योंकि जो कोर्मा है, वो थोड़ी सी gravy वाली dish होती है, शोर्बे वाली तो उसके लिए जरूरी है कि जाइका शोर्बे के इलावा ना, गोश्ट में भी रहे थोड़ा बहुत ठीक है, तो जब हम इस तरह से तेज आज पे fry करते हैं चिकन को या किसी भी meat को, तो वो juices उसके अंदर seal हो जाते हैं गरम घी में आप फॉरण से जब चिकन के पीस डालें तो एकदम से, क्या उसको कहते हैं, अपने आपको seal कर लेता है तो इस से आपका चिकन जूसी रहेगा, कोर्मा बनने के बाद खाने में मज़ा आएगा बैजिस में हमने इसको fry किया है, क्योंके डिर किलो चिकन था, यह देखा आपने फिर्स बैज का चिकन ठीक है और अब हमने सेकिंड बैज भी fry कर लिया ना इन दे सेम ऑईल, उसी ऑईल में ही हम अब प्याज शामिल करने वाले हैं दो बड़े प्याज हैं, स्लाइस हुए वे, इनको हमें ब्राउन करना है वैसे तो जो तरीका होता है, उसमें ब्राउन करें, प्याज निकालनें, फिर अद्रक लेसन डालनें एनिवेज, मैंने उसका एक शॉटकट इन्वेंट किया है, खुछ से के प्याज ब्राउन होने लगता है, जब शुरू होने लगता है, ठीक है अब ही मैं आपको इसकी स्टेज दिखाती हूँ, यह देखे यह देखें, थोड़ा सा वो जाने लगा है ब्राउन होने की तरफ अब इन चीजों को इक अठे ब्राउन होने देंगे हम, और इसके बाद यह देखें, ठीक है, दोनों बहुत अच्छे से ब्राउन होगे हैं अब आपने एक चीज करनी है कि टर्न आफ दे स्टोव, चूले को बंद कर देना और फिर प्यास को निकालना है अच्छे से ब्राउन होता है तो वो उसका अरोमा बढ़ जाता है ठीक है, उसका फ्लेवर इन्हांस हो जाता है तो इसलिए पहले आपने गर्म मसाला डालना है, साबत वाला जो हमने ब्लेंड करके रखा था और अब नमक, मिर्च और हल्दी, यस ठीक है, यह बिलकुल आपके टेस्ट के मताबिक डलते हैं, जितना आप फाते हैं, उतना मसाला इसमें आप एड़ कर सकते हैं, राइट, मिर्चों की क्वांटिटी, नमक, नमक हमेशा अर्जस्टेब और हल्दी, उसको अच्छे से आपने भूनना है, ठीक है, थोड़ी सी तेज आंच पे और यह देखें, यहां तक भुनाई करनी है, कि गी वो छोड़ दे, उपर आपको गी नजर आ रहा है ना, और अब आप देख रहे हैं, क्या मैंने एड़ किया है, इस केचप, राइट इस वीडियो के एंड पे आपको लिखे वे उर्दू में इंग्रीडियंट्स मिल जाएंगे, और मैं आपको यह भी बताऊंगी, कि रेसिपी आपको उर्दू इंग्लिश में लिखी भी कहां से मिलेगी, और राइट, इसको अच्छे से हम फ्राइ कर लेंगे, और इसको अ इसको भी मसाले के साथ जड़ा थोड़ा सा भूल लेंगे, और राइट, ना यू विल अड़ इड वाटर इन ठीक है, वाटरी डिश होती है, आप इसमें पानी शामिल करें, जितना आपको शोर्बा चाहिए, और अगर कम शोर्बा रखना है, तो थोड़ा कम पानी डाल ल आपको शोर्बा कर देंगे, तो फिर आप आँच हलकी कर देंगे, ताके चिकन अच्छी तरह से गल जाए, और जब चिकन गल जाएगा, तो इसका मतलब है के आपके डिश रड़ी है, कोर्मा इस रड़ी, इसको आप नान के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, दोनों तर मैं जादा इसको नान के साथ इंजॉय करती हूं, आप भी कमेंड करके बताएं कि आप किसके साथ इसको ज्यादा इंजॉय करते हैं, अब हम इस पे जिंजर स्लाइस डाल रहे हैं, वां टी स्पून गरम साला एट कर रहे हैं, हम इसमें मिनिमल मसाला, ये तिब याद रखे कि कम से कम मसाला यूज करना है, ओके, now we will add coriander leaves and few, one green chilli sliced and then we are going to cover it ताके इसका अरोमा अच्छे से पूरी डिश में आ जाए, ठीक है और उसके बाद फिर हम इसको सर्फ करेंगे, alright, yes, now we are going to serve it, उर्दू और इंग्लिश में लिखी वी रेसिपी आपको चाहिए तो उसके नीचे description में दिया होगा, उस पे click करें and you will get the recipe, इसी तरह टिप्स के साथ recipes देखने के लिए subscribe करें मेरे channel को, like करें मेरी video को और share करें